ओके, अभी ये listening का टेस्ट है, इसको हम सॉल्व करेंगे 40 by 40 questions. I will give you tips and techniques. आपको मैं बताऊंगा कि क्वेश्चन को कैसे पढ़ना है, ऑडियो में क्या फ़र्क आएगा क्वेश्चन की लैंग्वेज में और ऑडियो की लैंग्वेज में क्या डिफरेंस है, और किस तरह आपने आंसर को अंडरस्टैंड करना है। ठीक है, आपने फोकस करना है। पार्ट वन इंतहाई आसान होगा, यहाँ पे आपको लगेगा कि IELTS जो है ना बहुत आसान है, ज़िंदगी एक सफ़र है सुहाना। ठीक है, तो जैसे ही आप पार्ट टू पे आएंगे थोड़ा आपका मुंह लटकना शुरू होगा, पार्ट थ्री पे आके पूरा लटकेगा मुंह आपका, फिर पार्ट फोर पे आके थोड़ा सा आप अच्छा फील करेंगे, क्योंकि आप लोगों की ना इंग्लिश का एक लेवल है। IELTS जो है ना वो सीढ़ियों की तरह है। आप समझे कि चालीस क्वेश्चंस हैं listening में, चालीस सीढ़ियाँ हैं। जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे तो डिफ़िकल्टी का लेवल जो है वो बढ़ता जाएगा। ठीक है, तो पार्ट वन जो है वो सबसे आसान है और पार्ट थ्री थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, लेकिन उसको भी मैं एक्सप्लेन करूंगा आपको, तो आपने अंडरस्टैंड करना है। और इंग्लिश को इम्प्रूव किए बगैर IELTS में अच्छा बैंड स्कोर नहीं आएगा। अगर आप ये कहें ना कि खाली मुझे टिप्स मिल जाएं, मेरी इंग्लिश जैसी भी है, IELTS जो है वो टिप्स से हो जाता है, तो टिप्स से नहीं होता, टिप्स प्लस इंग्लिश। अच्छा, खाली इंग्लिश अच्छी है तो भी आप नहीं कर पाएंगे अगर आपके पास टिप्स नहीं है। तो टिप्स एंड इंग्लिश, ये दो चीज़ें मिलेंगी तो आप अच्छे से इसको परफॉर्म कर पाएंगे। अच्छा जी, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं section one, complete the notes below. Question type है notes completion, write one word and और अ नंबर। ये मोस्ट कॉमन क्वेश्चन टाइप है पार्ट वन में। पार्ट वन में 99% चांसेस हैं कि आपको सेंटेंस कॉम्प्लीशन आएगा और उसमें होगा वन वर्ड एंड और अ नंबर। अब वन वर्ड एंड और अ नंबर का मतलब है कि आंसर आपका हो सकता है ग्लास। ग्लास क्या है? वन वर्ड। या आंसर हो सकता है टू ग्लासेस। अब टू क्या है? नंबर, और ग्लासेस क्या हो गया? वर्ड हो गया। या फिर आंसर होगा सिर्फ टू। तो ये कॉम्बिनेशंस तीन हो सकते हैं, वन वर्ड एंड और अ नंबर। अच्छा, उसके बाद listening में एक स्टूडेंट ने मुझे कल ना मैसेज किया था कि जी listening में जब मैं पार्ट थ्री या फोर पे पहुंचता हूं तो मेरे अटेंशन लेवल जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, इंटरेस्ट भी नहीं रहता, कुछ समझ नहीं आती, दिमाग बंद हो जाता है। तो दिमाग तब बंद होता है जब आप इसको अपने माइंड में विजुअलाइज नहीं करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम अभी बात करने जा रहे हैं फैमिली एक्सकर्शन की। आप साथ ही सोचते हैं अपने दिमाग में, ख्यालात में एक आप बनाते हैं पूरा, क्या कहते हैं उसको, इमेज बनाते हैं फैमिली का कि एक फैमिली है वो छुट्टियों पे जा रही है, ठीक है, उसमें मतलब जो भी वो चीज़ें बातचीत करेंगे, अगर आप उसको सोचते रहेंगे साथ साथ तो चीज़ों को आप अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे। और अगर दिमाग में आपके ये होगा कि मैंने क्लास के बाद जो है ना जाके चिकन बिरयानी खानी है, तो यहाँ पे listening चल रहा है, तो वो फिर आपका दिमाग जो है ना मिंगल्ड रहेगा, आपको समझ नहीं आएगी। ठीक है, so let's get started. Family excursion, cruise on lake. अब ये क्रूज जो है बड़ा सारा एक शिप होता है, उसकी छत के ऊपर जो है ना आपने शायद कभी देखा हो, म्यूजिक लगा के खाना शाना खा रहे होते हैं, डांस कर रहे होते हैं, परफॉर्मेंस हो रही होती है। ठीक है, ये मैं दुबई में दो तीन दफ़ा किया, it's really fun.
Right, so cruise on lake. अब इमेजिन करें एक खूबसूरत सी झील और उसके ऊपर एक क्रूज, और क्रूज के ऊपर जनाब लोग जो है ना खाना शाना खा रहे हैं, म्यूजिक सुन रहे हैं एंड ऑल दैट, ये उसके लिए, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल दी हुई है और ये एग्जाम्पल पहले ये ऑडियो प्ले किया करते थे लेकिन अब नहीं करते। अब डायरेक्ट ऑडियो क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट होगी। क्वेश्चन नंबर वन है can take photos of the. अब आपने इमेजिन किया कि एक लेक है, उस लेक पे एक कश्ती जा रही है, कश्ती की छत पे लोग बैठ के म्यूजिक सुन रहे हैं, क्रूज होगा, सारा होगा। वो क्या बोल रहे हैं, can take photos of the dash that surround the lake. अब आमतौर पे पाकिस्तान में है एक झील सैफुल मलूक, उसके इर्द गिर्द क्या है, पहाड़ है, ठीक है। अभी देखी हो तो पता हो ना आपको, सिर्फ यही पता है उसकी आंखें झील जैसी हैं, उस झील नहीं पता कि क्या होता है। हाँ, झील आंखों जैसी होती है। So anyways around the lake usually या तो ट्रीज हो सकते हैं या around the lake there are mountains, ठीक है। तो अगर आप इसको अच्छे से समझेंगे और आपने ज़िंदगी में कभी कोई झील देखी होगी तो फिर आपको ये समझ आ जाएगा, और अगर नहीं देखी होगी तो फिर आप कहेंगे अच्छा चलें देखते हैं। सो, यहाँ पे वर्ड यूज हुआ है दैट सराउंड द लेक। अब सराउंड को अंडरलाइन करें। अब वो लोग वर्ड सराउंड का यूज नहीं करेंगे, सराउंड की जगह पे बोलेंगे ऑल अराउंड, या फिर सराउंड की जगह पे क्या बोलेंगे, all four sides, all around, right, all four sides, everywhere, इस तरह का वर्ड होगा। अब आपने देखना है कि किस चीज की फोटो आप ले सक-, दे-, ले सकते हैं जो झील के इर्द गिर्द है, ठीक है। Now I play the audio, please listen and answer.
Hi, can I help you?
I'd like to find out if you have any excursions suitable for families.
Sure. How about taking your family for a cruise? We have a steamship that takes passengers out several times a day. It's over a hundred years old.
That sounds interesting. How long is the trip?
About an hour and a half. And don't forget to take pictures of the mountains. They're all around you when you're on the boat and they look fantastic.
Okay.
Don't forget to take the pictures of the mountains. They are all around. They का क्या मतलब है? Mountains. अब जब आंसर आता है ना, वो ये नहीं बोलेंगे mountains are all around the lake, वो बोलेंगे they are all around the lake. They का मतलब है माउंटेन्स। ये बड़ी कॉमन स्ट्रेटजी है। तो आंसर क्या हो जाएगा? माउंटेन्स, प्लूरल वर्ड आप लिखेंगे, ठीक है, mountains. Okay, let's go on. Next we have farm visit. और फार्म विजिट में शीप का वर्ड अंडरलाइन कर लें। जब वो शीप की बात करें तो आपने समझ जाना है कि ऑडियो यहां पे पहुंच गई है। इसको कहते हैं ऑडियो के साथ साथ चलना। अगर आप ऑडियो से आगे निकल गए या ऑडियो आपसे आगे निकल गई, आप पीछे रह गए, तो आपके चार पांच आंसर्स पक्के मिस, मिस हो जाएंगे, ठीक है। तो आपने और, और आपको पता होना चाहिए, अच्छा वो शीप की बात कर रहे हैं तो यहां पे है। नेक्स्ट क्या है? Visit can include a forty minute ride on a.
अब आंसर क्या होगा? हो सकता है 40 minute ride on a car, 40 minute ride on a plane. और अगली जो हम बात कर रहे हैं हम किसकी कर रहे हैं? फार्म विजिट की। अब इमेजिन करें फार्म हाउस है, फार्म हाउस में 40 मिनट की राइड होगी किसी चीज़ पे, ठीक है। हो सकता है कोई किसी डोंकी पे हो जाए कि 40 मिनट आपको गधे पे बिठा के चक्कर शक्कर लगवाएंगे, राइट, और एनीथिंग लाइक that. कोई भी ऐसा जानवर कि आपको भैंस की सैर, भैंस के ऊपर आपको सैर करवाएंगे, समथिंग लाइक that. अब हमने क्या करना है, हमने ये देखना है कि 40 मिनट की राइड किस चीज़ पे है। Like it can be a mode of transportation, animal और any other vehicle. So let's see what it is.
And I assume there's a cafe or something on board?
Sure. How old are your children?
Uh, my daughter's 15 and my son's 7.
Right. Well, there are various things you can do once you've crossed the lake to make a day of it. One thing that's very popular is a visit to the country farm. You're met off the boat by the farmer and he'll take you to the holding pens where the sheep are kept. Children love feeding them.
<laughs> My son would love that. He really likes animals.
Well, there's also a 40-minute trek round the farm on a horse if he wants.
Do you think he'd manage it?
There is a 40 minute trip on a horse. So answer क्या होगा? Horse. ठीक हो गया। तो अगर समझेंगे, और उससे पहले बात हो रही थी शीप की, और उसको ध्यान से सुनने की जरूरत नहीं, हर चीज़ को बहुत तवज्जो से नहीं सुनना, फिर आपकी जो अटेंशन का स्पैन है वो थर्ड सेक्शन में आके ख़त्म हो जाएगा। आपको पता होना चाहिए कहाँ पे अलर्ट होके सुनना है, कहाँ पे फिर वापस नॉर्मल हो जाना है, ठीक है। सो आंसर इज हॉर्स। अच्छा जी, आगे चलते हैं। Question number 3, visitors can walk in the farms dash. अब इसका मतलब है कि फार्म के अंदर कोई चीज है, फार्म्स एपोस्ट्रोफी एस, यानी फार्म से रेलेवेंट कोई चीज है, विजिटर्स जो है वो वहां पे चल सकते हैं बाय the lake, और वो जगह जो है लेक के नजदीक है, फार्म से रिलेटेड है, जहां पे विजिटर्स पैदल चल सकते हैं। अच्छा, अब बाय की जगह पे अक्सर वर्ड आता है by the lake, near the lake, adjacent to the lake, कोई भी ऐसा वर्ड। तो अब आप गौर से सुनेंगे कि कोई ऐसी चीज जो लेक के नजदीक है और फार्म की प्रॉपर्टी है, वहां पे आप वॉक कर सकते हैं।
And again, visitors are welcome to explore the farm on their own, as long as they take care to close gates and so on. There are some very beautiful gardens along the side of the lake which also belong to the farm. They'll be just at their best now. You could easily spend an hour or two there.
All right, there are some beautiful gardens along the side of the lake. अब बाय की जगह पे क्या आ गया? अलोंग। अलोंग का भी मतलब है साथ साथ, बाय का भी मतलब है साथ साथ। So answer is गार्डन्स। ये कुछ लोगों ने मिस किया, इसको जरा सुनिएगा। अच्छा, एक्चुअल exam में ऑडियो इस तरह वन बाय वन नहीं प्ले होगी, ये मैं सिर्फ आपको भी पढ़ा रहा हूं तो मैं audio one by one play कर रहा हूं। एक्चुअल exam में ये कंटिन्यूअसली चलेगी, ठीक है। और एक्चुअल exam में ऑडियो रिपीट भी नहीं होगी। मैं रिपीट कर रहा हूं कि ताकि आपको भी अंडरस्टैंडिंग इसकी अच्छी हो जाए।
And again, visitors are welcome to explore the farm on their own, as long as they take care to close gates and so on. There are some very beautiful gardens along the side of the lake which
Okay, there are some beautiful gardens along the side of the lake. Side of the lake का मतलब हो गया बाय द लेक, ठीक है। Answer is gardens. Dash is available at extra cost. अब कौन सी चीज है जो आप पैसे पे करके ले सकते हैं? हो सकता है आपको कोई ऐसी चीज बताएं जो फ्री है, वो आपका आंसर नहीं होगा। आंसर वो होगा जो आपने पैसे पे करके लेना है, उसको बोलते हैं ट्रैप। यानी जो आंसर नहीं है लेकिन आपको लगता है कि वो आंसर है, उसको बोलते हैं ट्रैप, ठीक है। Let's see.
Okay, well, that all sounds good. And can we get lunch there?
You can, and it's very good, though it's not included in the basic cost. You pay when you get there.
Right.
You pay when you get that. और दैट से पहले क्या बात हुई? लंच की। Can I get lunch? It's not included in the basic cost. You pay when you get that. So answer क्या होगा? लंच, यानी रोटी शामिल नहीं है, रोटी के पैसे अलग देने हैं। Okay, correct answer is lunch. अच्छा, अब वहां से हम हटे तो हम आगे साइकिलिंग ट्रिप्स पे, ठीक है। फैमिली एक्सकर्शन की बात हो रही है, वहां पे साइकिलिंग ट्रिप्स भी हैं कि आप साइकिल किराए पे लेके तो जा सकते हैं। आ, पहला दिया हुआ है cyclist explore the back road. Back road को अंडरलाइन कर लें। जब बैक रोड की बात हो तो आपको पता चलेगा कि ऑडियो यहां पे पहुंच गई। दूसरा वो कह रहे हैं अ डैश इज प्रोवाइडेड। आ का मतलब है आंसर आपका सिंगुलर होगा और आ का मतलब है आंसर आपका नॉन वाउल से स्टार्ट होगा। अब कौन सी चीज है जो वो आपको प्रोवाइड करेंगे, और इस प्रोवाइडेड की जगह पे आमतौर पे आता है we also give you, we will give you, you will be provided, you will get, ठीक है, you will get, we will give you, you will be provided and all that, ठीक है। जो चीज आपको मिलेगी साइकिलिंग ट्रिप पे, that will be your answer.
So, is there anything else to do over on that side of the lake?
Well, what you can do is take a bike over on the ship and then go on a cycling trip. There's a trail there called the Back Road. You could easily spend three or four hours exploring it, and the scenery's wonderful. They'll give you a map when you get your ticket for the cruise. There's no extra charge.
Okay, they will give you a map when you get your ticket. They will give you a map and a map is provided. यानी मैप दिया जाएगा, ये पैसिव वॉइस है। They will give you a map, वो आपको मैप देंगे, ये एक्टिव वॉइस है। तो बाज़ क्या होता है, क्वेश्चन में बुकलेट पे पैसिव वॉइस लिखा होता है, ऑडियो में एक्टिव वॉइस बोलते हैं, तो आपको आंसर ढूंढना होता है, ठीक है। Let's go on.
Question number 6, only suitable for cyclists who have some. अब साइकिलिस्ट दो तरह के होते हैं, एक बंदा जिसने कभी नहीं साइकिल चलाया उसको चलाना आता है तो वो एक वो होगा, एक वो होगा जो रोज 2 घंटे साइकिलिंग करता है, दोनों में फर्क तो होगा ना, right? So only suitable for cyclist who have some. Now कौन सी चीज है जो साइकिलिस्ट के पास है? Who have some stamina, who have some power, strength, anything like that. Okay, let's see.
What's the trail like in terms of difficulty?
Quite challenging in places. It wouldn't be suitable for your 7-year-old. It needs someone who's got a bit more experience.
Hmm.
It needs someone who's got a bit more experience.
Well, my daughter...
It needs someone who's got a bit more experience का मतलब है who have, who की जगह पे आ गया someone, right? Bit more experience. Answer क्या हो जाएगा? Experience. और याद रखें आपके स्पेलिंग ठीक होनी चाहिए, अगर आपके स्पेलिंग गलत हैं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है? All right, next question number 7. Bikes can be hired from dash. अब जहां पे आपको साइकिल किराए पे मिलेगी उस जगह का नाम, अगर तो कोई प्रॉपर नाउन है तो उसको स्पेल करेंगे, अगर कोई ऐसा नाम है जो थोड़ा सा अनयूजुअल सा नाम है जो आपने कभी नहीं सुना तो उसको स्पेल करेंगे। और अगर वो कहेंगे bikes can be hired from the local cafe, answer क्या हो जाएगा? Cafe, cafe, one word only है ना, लोकल नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो अगर कैफे आंसर है, कैफे एक ऐसा वर्ड है जो हर एक को आता है, right? So let's see, near the cruise ship terminal. और ये जो जगह है जहां से आपको साइकिल्स किराए पे मिलेंगी वो क्रूज शिप टर्मिनल के पास है। अब देखते हैं उस जगह का नाम क्या है।
But we don't have bikes here. Is there somewhere we could rent them?
Yes, there's a place here in the city. It's called Ratcheson's.
I'll just make a note of that. Uh, how do you spell it?
R A T C H E S O N S. It's just by the cruise.
Why you guys are not writing your answers? तीनों ही। हाँ नहीं, अभी जो चल रहा है ना, you didn't write this answer. हाँ, मूवी थोड़ी हम देख रहे हैं। <laughs> We are attending the class, so you need to write your answers. They were spelling it for you and all three were sitting like this. Right, come on. अपने जरा ना हमसायों पे नजर रखें, अगर कोई आपको ऐसा नजर आए तो पहली दफा में हल्की सी कोनी, दूसरी दफा में टका के वखीचे, ठीक है, ताकि IELTS हो ना हो वो दर्द उसको सारी जिंदगी याद रहे। ओके, जरा दाएं बाएं नजर रखें कि सब लोग आंसर्स लिख भी रहेंगे क्या है। वो बात करना ऐसे दिमाग बंद हुआ होता है, ऐसे बस बैठे होते बैठे होते पता नहीं क्या हो रहा है, राइट? सो थोड़ा एक्टिव रहें। सो आंसर इज रेचिसन। स्पेलिंग क्या है? R A T C H E S O N. अच्छा, अब ये वाला अगर आपने रेचिसन्स वाला एस मिस कर दिया तो पता है क्या होगा? आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि इन्होंने इसको स्पेल किया है। अदरवाइज सिंगुलर प्लूरल चल जाता है, लेकिन ये नाम के अंदर प्लूरल है, ठीक है। तो ये अगर आपने एस मिस किया तो आपका आंसर गलत होगा, राइट?
चलें आगे चलते हैं। ये आंसर साथ साथ लिखें, और जो लोग पेपर डिलीवर्ड कर रहे हैं उन्होंने ये पेपर के ऊपर पहले आंसर लिखने हैं, बाद में ये आंसर आप, अ, आंसर शीट पे ट्रांसफर करेंगे। और जिन लोगों ने कंप्यूटर डिलीवर्ड करना है वो साथ साथ आंसर टाइप करते रहेंगे। मतलब जैसे ये, अ, 1 2 3 4 है ना, उस पर ब्लैंक्स बने होंगे, आप उस ब्लैंक पे माउस से क्लिक करेंगे, आंसर आया माउंटेन्स, आपने माउंटेन्स क्लिक लिख लिया वहां पे, ठीक है। वैसे आपके टेबल पे पेन पेपर होगा, अगर कोई आंसर मिस हो गया तो आप वहां पे भी लिख सकते हैं, लेकिन आपने साथ साथ इसको टाइप करना है। मतलब सिर्फ ये नहीं है आप कहें पहले मैं सारे सुन लेता हूँ एंड पे जाके लिखूंगा, एंड पे फिर याद भी नहीं रहेगा आपको। तो ये साथ साथ अपने आंसर्स आपने लिखने हैं, और listening के आंसर्स ट्रांसफर करने के लिए आपको 10 मिनट मिलेंगे, रीडिंग के आंसर ट्रांसफर करने के लिए कोई टाइम नहीं मिलेगा, वो अपने 1 आवर में पूरा टेस्ट अपना कंप्लीट करना है। अभी एक इंडिया से स्टूडेंट था, उसका IELTS में एक बैंड आया रीडिंग में, 1 बैंड। क्यों आया? वो कहता है मैं इतना मगन हो गया रीडिंग का टेस्ट सॉल्व करने में, मैंने जब सारा टेस्ट खत्म किया तो उन्होंने बोला कि टेस्ट का टाइम अब खत्म हो गया। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, एग्जामिनर खुद ही देख लेगा कि यहाँ पे एग्जामिनर के पास ये क्वेश्चन बुकलेट तो जाता ही नहीं है, एग्जामिनर के पास क्या जाएगा, आंसर शीट, और वो भी स्कैन की हुई। तो अगर आपने आंसर शीट पे आंसर नहीं लिखे तो एक बैंड पक्का, फिर, फिर आप कहेंगे मैंने IELTS में मैं नंबर 1 हूँ IELTS में, राइट, वो वाला नंबर 1 बेकार है। अच्छा जी आगे चलते हैं। साइकिलिस्ट्स नीड, अब इमेजिन करें जी साइकिल चलाने वाले हैं, साइकिलिस्ट्स को क्या क्या चीज़ चाहिए होती है? उनको हेलमेट चाहिए होता है, उनको पानी की एक बॉटल चाहिए होती है, अगर रात को साइकिल चला रहे हैं तो उनको लाइट चाहिए होती है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें। साइकिलिस्ट नीड, रिपेयर किट आ गई कि अगर साइकिल ख़राब हो गई तो रिपेयर किट निकाल लेंगे। फूड एंड ड्रिंक लाजमी बात है, कोई बिस्किट या पानी एंड ऑल that. उसके बाद a dash can be hired, अब कोई चीज़ है जो वो किराए पे ले सकते हैं अगर उनके पास अपनी नहीं है, ठीक है। Let's see,
You'd also need to pick up a repair kit for the bike from there to take along with you, and you'd need to take along a snack and some water. It'd be best to get those in the city.
Fine. That shouldn't be a problem. And I assume I can rent a helmet from the bike place.
Sure, you should definitely get that.
Okay, I assume I can rent a helmet. Sure, you can get that. So answer is helmet. How do you spell? H A L M E T. Exactly, helmet. Okay, there are no dash or accommodation in the area. अब उस एरिया में एक तो रिहाइश कोई नहीं है, एकोमोडेशन का मतलब है रिहाइश, रहने की जगह कोई नहीं है। उसके अलावा कौन सी दूसरी चीज़ है जो नहीं है? हो सकता है वो बोलें there are no cafes और एकोमोडेशन, कि ना कैफे है ना एकोमोडेशन है। अब दो चीज़ें हैं जो नहीं है, एकोमोडेशन हमें बता दिया, और हो सकता है एकोमोडेशन की जगह पे वो वर्ड यूज़ करें प्लेस टू लिव, या फिर वर्ड यूज़ करें होटल, या फिर वर्ड यूज़ करें लॉजिंग। लॉजिंग का भी मतलब है कि कोई रहने की जगह, तो उसके साथ दूसरी चीज़ जो है वो आंसर होगा।
It's a great ride, but you want to be well prepared because it's very remote. You won't see any shops round there or anywhere to stay, so you need to get back in time for the last boat.
Yeah.
You won't see any shops और एकोमोडेशन की जगह पे क्या बोला, एनीवेयर टू स्टे।
मतलब अकोमोडेशन का जो वर्ड था उसको रिप्लेस किया एनीवेयर टू स्टे, और आंसर क्या हो जाएगा? शॉप्स। दोबारा सुने,
It's a great ride, but you want to be well prepared because it's very remote. You won't see any shops
यू वोंट सी, वोंट का क्या मतलब है? विल नॉट, ठीक है, वोंट का मतलब है will not. You won't see any shops
round there or anywhere to stay.
और anywhere to stay. Anywhere to stay की जगह पे अकोमोडेशन आ गया एंड आंसर इज शॉप्स। एंड पे आ गया जी cost, total cost for whole family of cruise and farm visit. अब पूरे विजिट की कॉस्ट, पूरी फैमिली की, हो सकता है आपको पर पर्सन कॉस्ट बताएं, वो आपका आंसर नहीं है, ठीक है। <coughs> पूरी फैमिली की कॉस्ट और डॉलर साइन ऑलरेडी दिया हुआ है, इसका क्या मतलब है? आपने करेंसी नहीं लिखनी, आपने सिर्फ नंबर लिखना है, अमाउंट लिखनी है।
So what sort of prices are we looking at here?
Let's see. That'd be one adult and one child for the cruise with farm tour. That's $117, and an adult and a child for the cruise only, so that's $214 altogether. Oh, wait a minute. How old did you say your daughter was?
15.
Then I'm afraid it's $267 because she has to pay the adult fare, which is $75, instead of the child fare, which is $22. Sorry about that.
<sighs> That's okay. Uh, so how do we...
चेक करें, है नहीं, दिल नहीं चाहता कि बंदा चप्पल उतार ले और शूज पहन ले। कितने नंबर बताएं, आंसर एक नंबर है, पहले एक एक का बताया, फिर सबका बताया, फिर कहती है ओ सॉरी। ओ सॉरी जब बोले ना तो पिछला जो भी लिखा है ना उसको काट दें, उसके बाद सुने आगे क्या है। Let's just try again.
So what sort of prices are we looking at here?
Let's see. That'd be one adult and one child for the cruise with farm tour. That's $117, and an adult and a child for
Adult and child, पहले उसने एडल्ट्स का बताया, फिर adult and child,
the cruise only, so that's
cruise only. अब पूरा नहीं है, फार्म नहीं है उसमें, cruise only.
$214 altogether.
214।
Oh, wait a minute. How old did you say your daughter was?
15.
Then I'm afraid it's $267.
Then I am afraid, I am afraid का मतलब है मुझे अफसोस है। आई एम अफ्रेड का ये मतलब नहीं है हाय मैनू डर लगता है, नहीं, इसका मतलब है मुझे अफसोस है। नहीं आप कहते I am afraid I can not help you, I am afraid I can not help you, बड़ा पोलाइट एक्सप्रेशन है किसी को टालने का या इनकार करने का। I am afraid I can not go with you, ठीक है। So it's that, so it's $267।
15.
Then I'm afraid it's $267 because she has to pay the adult fare, which is $75,
$75 is adult fare,
instead of the child fare, which is $22.
child fare is $22, but हम लोग बात कर रहे हैं फैमिली की, cost for whole family, answer हो जाएगा 267, ठीक है, ऑलराइट।